होती है कि क्या इंटर रिलेशन है। अगर आप डांस कर रहे हैं और अगर आपको साहित्य मीरा या तुलसी या सूर ज्यादा समझ में आता है तो आप कैसे बेहतर एक नर्तक हो सकते हैं, या अगर आप कुछ ऐसा बजा रहे हैं जिसमें आपने तमाम सारी चीजें हैं, चाहे वो गीत गोविंद हो, चाहे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम दे सकते हैं।
Basically music is a mode of expression. हम एक्सप्रेस किस चीज को करते हैं? भावनाओं का एक्सप्रेशन करते हैं।
बिल्कुल।
भावनाएं आती हैं सोच से, सोच में शब्द पाए जाते हैं, शब्दों में कविता पाई जाती है। अगर आप में पोएट्री नहीं समझ आती तो आप म्यूजिकली उस चीज को कैसे व्यक्त करोगे? और पोएट्री, मैं वो क्लासिकल फॉर्म ऑफ पोएट्री की भी बात नहीं कर रहा, उससे उसकी सबटेक्स्ट की बात कर रहा हूँ कि पोएट्री किसी भी चीज में हो सकती है। एक बहुत पहले मैंने देखा था, मोहम्मद अजहरुद्दीन बैटिंग करते थे, उनकी जो लेग साइड जो रिस्ट फ्लिक होता है, उसमें कमेंटेटर ने बोला that is poetry in motion.
बिल्कुल।
वहां पोएट्री है। सो किसी भी चीज में पोएट्री पाई जा सकती है अगर सबटेक्स्ट उसकी खूबसूरती। मैं बॉलर था, मुझे बैटिंग नहीं आती थी, मैं बॉलर था, और वो आउट स्विंग, उसमें एक पोएट्री है, उसकी लाइन एंड लेंथ में एक पोएट्री है, या कट होके जब रिवर्स स्विंग होती है बॉल तो उसकी एक पोएट्री है, जब स्टंप को ना लग के एक जाती है, बीट होता है बैट्समैन, उसमें एक पोएट्री। ये चीज जिसको क्रिकेट समझ में आए वो शायद इस चीज को पा ले। तो पोएट्री हम हर एस्पेक्ट में, हर पहलू में, किसी ना किसी चीज में हम देखते ही रहते हैं, पर उसको शायद पहचान नहीं सक रहे हैं। सो वो जो पोएट्री, कोई चीज अच्छी क्यों लगती है? फिल्म देखी, यार बहुत ही घटिया फिल्म, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं उसमें उसको पोएट्री मिसिंग लगी होगी, पर वो कॉन्शियसली उस चीज को जान नहीं पा रहा है। ये उस पोएट्री की बात कर रहा हूं मैं। म्यूजिकली किसी का म्यूजिक परफॉर्मेंस अच्छा क्यों लगता है? सिर्फ धुरंधर गायकी बजाने में वाह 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 वाह, ये तो टैलेंट हंट शोज के जरिए हो चुका है कि किसी ने हरकत ले ली या बड़े तान या ऊंचे सुर में गा दिया तो सारे खड़े होके ताली बजा रहे हैं, वो तो ठीक है, पर पोएट्री का एक अच्छे, एक प्योर, एक इवन 30 सेकेंड्स आलाप में जो मजा आ सकता है, आदमी को जो भावुक कर सकता है, रुलाएं ये आवश्यक नहीं है, पर किसी भी तरह से अगर उसको भावुक भावनाएं उसके अंदर पैदा कर सकता है, वो पोएट्री वहां पाई जानी चाहिए। और उस पोएट्री की समझ किसी ना किसी तरीके से हमें स्कूल लेवल पे हमें बताना चाहिए, because बच्चों को वो कल्चर उस उम्र में नहीं दिया जाए तो आगे जाके शायद वो ना पाए। बहुत कम लोग हैं जो आगे जाके उसकी उत्सुकता रखते हैं जानने की, और you know they want to learn about it. अरे मुझे अचानक क्लासिकल, मैं 40 साल का हो गया, मुझे अचानक क्लासिकल म्यूजिक अच्छा लग रहा है, क्यों अच्छा लग रहा है मुझे समझ में नहीं आया। बट ऐसे बहुत कम लोग होते हैं। बचपन में ही अगर उस चीज़ की, अगर आप उसमें हल्का फुल्का भरते जाएं भरते जाएं, जिस तरीके से बाकी सब कुछ करते हैं हम, साइंस अच्छी नहीं भी लगे, केमिस्ट्री अच्छी भी नहीं भी लगे, तब भी हमें ज़बरदस्ती सिखाया जाता है, तो म्यूजिक क्यों नहीं? और केमिस्ट्री कहीं ना कहीं आगे जाके हमें समझ में आ ही जाती है। खाने में नमक डालो उसमें केमिस्ट्री है, नहाने के साबुन में केमिस्ट्री है, केमिकल्स हैं, केमिस्ट्री है, इस वजह से ये साफ हो रहा है। आजकल ये कोविड के टाइम पे हैंड सैनिटाइजर में केमिस्ट्री है, हर चीज़ में केमिस्ट्री, लेकिन उस समय नहीं समझ में आ रहा था, अच्छा नहीं लग रहा था, पर आज वो काम आ रहा है। तो म्यूजिक भी काम आने वाली चीज़ है। सॉरी मैं बहुत ज़्यादा बोल गया, पर ये ज़रूरी है।
नहीं, मैं आपको देखिए एक सिमिलरिटी आपको मैंने बताई थी 99, अब दूसरी बता देता हूं ताकि जिससे मेरा भी एक खुलासा हो जाए कि आप क्रिकेट की बात कर रहे हैं।
जी।
मैं मूलतः क्रिकेट जर्नलिस्ट हूँ और 2003 से लेकर और अब तक मैं लगभग 30-35 विदेश यात्राएं भारतीय टीम के साथ की हैं, 3-4 वर्ल्ड कप कवर किए हैं, 2 ओलंपिक्स कवर किए हैं, बहुत सारा।
अरे वाह, क्या बात।
तो जीवन मेरा भी खेल के ही इर्द गिर्द है। मेरे ख्याल से आपके जीवन में <laughs> नहीं,
इस बात के लिए आपको खास प्रणाम। मैं भक्त हूँ, क्रिकेट का भक्त हूँ मैं। तो क्रिकेट और क्रिटिक लगभग वर्ड प्ले है, तो आपको दोनों चीजों के लिए नमन।
तो वो और दूसरी चीज जो मेरी संस्था है, जिस संस्था के हवाले से हम लोग बात कर रहे हैं Raaggiri, ashwin, हम लोगों ने जब ये संस्था शुरू की थी, मेरा म्यूजिक का कोई बैकग्राउंड नहीं है, मेरे पिताजी सरकारी दफ्तर में काम करते रहे।
जी जी
और जो बात अभी आप कह रहे थे, आपको याद होगा सारेगामा में बहुत सालों पहले एक सेगमेंट होता था जिसमें वो एक गाने की ताल चेंज करते थे और कहते थे कि अब इस ताल पे गा के बताइए।
जी जी जी
तो वो मुझे गाना भी याद है, वो गाना मेरे ख्याल से शाहरुख खान की फिल्म का था, अरे रे अरे ये क्या हुआ मैंने ना ये जाना।
जी हम्म
उसका उन्होंने ताल चेंज किया और सबकॉन्शियस से मेरे से वो अपने आप मैंने वैसे ही गाया जैसे वो वहां पे कॉन्टेस्टेंट ने गाया।
हम्म हम्म
तो मुझे लगा कि नहीं, मैंने सीखा नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन मुझे म्यूजिक थोड़ा बहुत सुनने में अच्छा लगता है, थोड़ा बहुत समझ में आता है। तो फिर ये प्रयास शुरू किया कि क्यों ना इस देश में हर बच्चे को बताया जाए कि भैया शास्त्रीय संगीत है क्या, और उनको उनके तरीके से बताया जाए, उनको उनके लेवल पर जाकर बताया जाए।
जी
छोटे बच्चे को ये बताया जाए कि जैसे तुम छोटा भीम कार्टून देखते हो, वैसे हमारे देश में एक बड़े भीम हैं और उनका नाम है पंडित भीमसेन जोशी।
जी यस,
जैसे आप शोले में जय और वीरू को देखते हो, वैसे हमारे पास राजन साजन जी हैं, 50 साल तक एक साथ गाते रहे।
बिल्कुल।
जैसे जैसे हम इस तरह के इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल देकर उनको बताएं कि वो बोर होने की बजाय, या एमएस का मतलब सिर्फ एमएस धोनी नहीं है, एमएस का मतलब एमएस
सुब्बलक्ष्मी जी हैं।
तो ये तरीके से हमने शुरू किया।
जी
और यकीन मानिए आज सबसे ज्यादा अगर कुछ मुझे लगता है कि इस संस्था ने अचीव किया है तो आप जैसे कलाकारों का प्यार। पिछले साल नेशनल बुक ट्रस्ट से मैंने 4 कॉमिक्स लिखी बच्चों के लिए, 9 साल से 14 साल के बच्चों के लिए 4 कॉमिक्स लिखी।
हम्म। क्या बात।
और कॉमिक्स का विषय, पहले तो पृष्ठभूमि मुझे लगा अमर चित्र कथा अगर हो सकती है तो फिर बच्चों की कॉमिक्स में भीमसेन जोशी क्यों नहीं हो सकते, बच्चों की कॉमिक्स में उस्ताद बिस्मिल्लाह खान क्यों नहीं हो सकते, उस्ताद उसके अलावा MS Subbulakshmi क्यों नहीं हो सकती, या फिर पंडित रविशंकर क्यों नहीं हो सकते।
बिल्कुल नहीं हो सकते, बिल्कुल। नहीं।
यानी वो 4 कलाकार जो विशुद्ध शास्त्रीय संगीत के नाम पर भारत रत्न हुए। तो ये 4 किताबें छप चुकी हैं।
जी। क्या बात है।
इसका बंगाली अनुवाद, इसका उड़िया अनुवाद, चूंकि नेशनल बुक ट्रस्ट से है तो अनुवादों पे काम चल रहा है। तो मजा आता है इस तरह का काम करने में। खैर, जैसे आपने ज्यादा बोला वैसे मैंने भी ज्यादा बोल लिया, तो अब मुकाबला एक एक से बराबरी पर है।
बढ़िया, बहुत ही बढ़िया।
खैर, जो आपके परिचय में मैंने कहा था कि हेडिंग की सब हेडिंग्स बहुत सारी हैं। आपने अभी इंटरव्यू में बताया कि हारमोनियम बजाता था, कॉन्गो बजाता था, तबला बजाता था, सितार तो खैर बजाते ही थे, फ्लूट आपकी पहचान है ही है।
जी।
इसके अलावा मैं किसी से बात कर रहा था तो उन्होंने कहा कि वो बहुत सारे फोक के ऐसी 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 चीजों में इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं। तो अब मेरा, चूंकि मैं अभी ईमानदारी से स्वीकार कर चुका हूं कि मेरा म्यूजिक का बैकग्राउंड नहीं है, आप ही बता दीजिए कि आप कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट अब भी सिंसियरली बजाते हैं। कुछ तो संभवतः छूट गए होंगे अब।
नहीं, काफी सारी छूटी हैं, मैं कोशिश ही कर रहा हूँ बल्कि। आयरिश म्यूजिक है, आयरलैंड की, इंग्लैंड के ऊपर उत्तरी बर्तानिया अगर हिंदी में कहें तो, आयरलैंड नहीं, पश्चिमी बर्तानिया, वो अलग से आइलैंड ही, आयरिश फोक फ्लूट आती है, टिन विजल आती है। उस पर मेरी रुचि जागी वो टाइटैनिक फिल्म देखने के बाद कि ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, साउंड तो बांसुरी जैसा कर रहा है पर बांसुरी जैसा है नहीं। फिर मैं यानी का हमारे यहाँ ताजमहल में प्रोग्राम हुआ था और उनके यहाँ एक पेड्रो यूस्टाची नाम के फ्लूट प्लेयर आए थे जो बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स बजाते थे, बांसुरी भी बजाते थे, बहुत ही सुंदर। तो इटालियन है वो। उस समय तो ये गूगल वूगल तो था नहीं, पर धीरे धीरे करके बातचीत करने के बाद फिर नवीन भाई जो रहमान साहब के यहाँ उनके सारे पुराने जो अर्ली सॉन्ग्स में जो उन्होंने बजाया था, उनके अलग अलग इंस्ट्रूमेंटेशन, फ्लूट के ऐसे भी साउंड्स हो सकते हैं। फिर पता चला कि अलग अलग प्रकार की बांसुरियां हैं, बांसुरी है नहीं हमारे यहाँ की है ही नहीं, और भी ये बहुत सारे प्रकार हैं उसके। तो फिर उस पर नवीन भाई को मिला जब बॉम्बे आया तो उनको मैंने सलीम सुलेमान जो हैं भाई म्यूजिक डायरेक्टर, उनके यहाँ काफ़ी काम करता था मैं, जंगल्स और एड फिल्म्स, उनके फिल्म के प्रवेश के पहले की बात। पर जब हम तुम की रिकॉर्डिंग हुई थी तो सलीम ने मुझे बताया कि नवीन भाई का आज रिकॉर्डिंग है, तुम आ जाओ। इत्तेफाक से ये हुआ कि फर्स्ट हाफ जहाँ तक मैंने उनकी रिकॉर्डिंग देखी थी वहाँ तक वो बजा पाए उस दिन, फिर उनको जाना था कहीं और वो दौरे पे निकल गए कहीं, और फिर सेकेंड हाफ फिल्म में मैंने बजाया उस फिल्म में। पर उस दिन जब उनसे मिला उसके बाद फिर 2-3 बार उनसे मुलाकात हुई एयरपोर्ट्स पे और ये खुद, तो उनसे भी बातें होती थी। फिर पता चला कि चाइनीज़ फ्लूट एक होता है, चाइनीज़ क्लासिकल म्यूजिक में चाइनीज़ फ्लूट एक होता है जिसमें बांसुरी का ही टेक्निक है, पर वो एक प्रकार के वुड से बनता है। बांसुरी तो बाम्बू की है, घास का प्रकार है। ये किसी पेड़ को खोखला बना के अंदर से, और उसमें बजाने उंगलियों के छेद और ब्लोइंग होल के बीच में एक और छेद होता है जिस पर वो एक चावल के गोंद का बना हुआ पेपर लगाते हैं, उस पर राइस पेपर कहते हैं। तो उसमें से एक वो बीन जैसी आवाज आती है शी करके, तो साउंड फ्लूट का, पर उसके साथ वो एक डायफ्राम की तरह काम करता है वो, तो उसका एक गूंज है। वो चाइनीज फ्लूट में, उसको चाइनीज फ्लूट कहते हैं, बेंदी कहते हैं शायद, पर चाइनीज फ्लूट हमारे सादे लैंग्वेज में। वो मैंने उठाया, सिंगापुर गया था तभी। फिर इंग्लैंड में मुझे किसी ने ये आयरिश फ्लूट्स की एक 3-4 बार फ्लूट्स की एक सेट उन्होंने गिफ्ट करी थी। फिर यूएस पहला मेरा टूर था, पंडित जसराज जी की एकेडमी में कंपटीशन थी, तो उस पर वहाँ उन्होंने फाइनल रखा था। तो वहाँ जाने के बाद एक ही दिन था, तो मैं किसी को पहचान बना के कहीं से, मुझे पता भी नहीं था कैसे वो सब डॉलर्स और ये वो सब कुछ नहीं था। I was just what I think 21 और समथिंग। तो फिर 48 स्ट्रीट में, उस समय सैमैश म्यूजिक 48 स्ट्रीट में हुआ करता था, अब 48 स्ट्रीट बंद हो चुका है टाइम स्क्वायर के पास। वहां जाके सैमैश गया तो सैमैश में तो मिल ही नहीं रहा कुछ, पर सामने देखा न्यूयॉर्क म्यूजिकल्स नाम की एक छोटी सी दुकान है, ये जो दरवाजा दिख रहा है इतना ही, मतलब वो दुकान अंदर भी वैसे ही था। वहां पे एक लड़की सेल्स वुमन थी और दुनिया भर के विंड इंस्ट्रूमेंट्स वहां पे, और मेरे पास पैसे इतने थे नहीं, तो मुझसे जितने हो पाए मैंने किया। मैंने कहा ये क्या है, ये क्या है, अच्छा शाकुआची भी है, शाकुआची होता है एक जापानी फ्लूट। ये नवीन भाई मुझसे ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट्स बजाते हैं, पर मैंने जितना हो सके मैंने उसको कलेक्ट किया। एक होता है ओकारिना, मेरे पास Irish flute, Chinese flute, ocarina है, मिट्टी की बनती है और गोल आकार का होता है और उसी में ऐसे छेद होते हैं और एक तरफ उसकी विजिल जैसी ब्लोइंग होती है। ओकारिना का साउंड भी अलग। फिर एक होता है पैन फ्लूट, जबकि पैन फ्लूट में मेरी इतनी माहिरी हासिल नहीं हुई है, पर मैंने कोशिश ज़रूर किया है। एक टर्किश ने फ्लूट होता है जो यूं रख के बजाया जाता है, तो यूं सीधा हल्का सा एंगल में होता है। ने फ्लूट्स चेक करिएगा अगर दर्शक यूट्यूब पर, ने NEY spelling है, टर्किश ने है। और उसके अलावा एक ने के और एक प्रकार भी है, I think Egyptian ने भी होता है। दोनों में प्लेइंग टेक्निक सिमिलर है पर साउंड बहुत अलग है दोनों के। उनके म्यूजिक के, उनके जो जैसे अरबिक म्यूजिक में 72, जैसे हिंदी में hindustani में 10 प्रमुख ठाट हैं, कर्नाटक में 72 मेड़कर्ता कहते हैं हमें, ठाट के प्रकार होते हैं मेड़कर्ता। उसी तरह से 72 उनके भी ठाट के कुछ, उसका एक वर्ड है वो। इस बार मैं दुबई गया था तो सना मूसा नाम की एक बहुत बड़ी सिंगर है, माहिर अरबिक वोकल्स, रहमान सर के साथ जब हम गए थे तो उनसे बात हो रही थी, तो उन्होंने भी वही कहा कि शायद हमने भी कभी ना कभी कर्नाटिक म्यूजिक से इस चीज़ को लिया होगा, पर 72 अलग अलग श्रुतियों की कॉम्बिनेशन से स्केल्स उन्होंने बनाई है उनकी। सो ने फ्लूट पर कोशिश जारी है, आवाज़ नहीं आती, पर ओकारिना मैं काफ़ी अच्छा बजा लेता हूँ। और एक रिकॉर्डर होता है वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक का रिकॉर्डर और इंग्लिश फ्लूट। रिकॉर्डर में ब्लैक फिल्म आई थी भंसाली साहब की, उसका मेन थीम मेरे वो बेस रिकॉर्डर का थीम है वो। बस अभी इतना ही याद आ रहा है मुझे।
<laughs>
<laughs> पर हाँ, लोक संगीत माने इंडियन फोक में तो बांसुरी का एक जो मेन जो प्रकार है, जैसे बंसी जिसे कहा जाता है, तो वो तो है ही, पर उसी का एडवांस्ड फॉर्म है आज की जो हमारी शास्त्रीय संगीत में जो बांसुरी पाई जाती है, जो पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जी ने प्रचलित किया जिस चीज़ को, वो अब ये है। अब इसमें भी और इनोवेशंस जारी हैं। हमारे गुरुजी ने, पंडित वेंकटेश गोडखिंडी जी ने उसमें पंचम एक थंब होल इंट्रोड्यूस किया है बांसुरी में, जिससे एक और सुर, मतलब पूरे एक सप्तक का पंचम से पंचम तक का ऑक्टेव मिल सकता है, जो नॉर्मल बांसुरी में नहीं होता। मध्यम पंचम में एक कटने की साउंड आती है, ऑक्टेव कटता है, तो वहाँ मींड नहीं पॉसिबल है। तो इन्होंने थंब होल इंट्रोड्यूस किया। किसी ने लिटिल फिंगर से, पन्नालाल घोष जी के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने लिटिल फिंगर के एक होल के लिए कुछ किया था, उन्होंने पूरी पोजिशनिंग चेंज करी उनकी कि वो टच कर सकें, दूर पड़ता है वो। और कुछ लोगों ने अलग से एक की रखा है, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं उस पर, पर है वर्क इन प्रोग्रेस, और अच्छा ही होगा काम काफ़ी।
मैं अब आपसे गुजारिश यही करूंगा कि इतनी सारी बातें हम लोगों ने की हैं तो आपको कुछ सुना भी जाए, लेकिन सुनने से पहले अभी अगर आपने नोटिस किया हो कि मैं आपसे बात करने के दौरान कुछ कुछ इशारे कर रहा था, तो दरअसल मेरी जो बेटी है मैं उससे कुछ किताबें इशारों में मंगाने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि मुझे लगा कि मुझे आपको किताबें दिखानी चाहिए।
जी जी,
ये देखिए, ये किताब है my first adding book,
अरे वाह,
ये किताब है my first number book.
Okay,
अब इसकी कहानी बड़ी दिलचस्प है, ये कहानी आपको सुना लूं फिर आपसे कहूंगा कि कुछ सुनाइए आप हमें कुछ, क्योंकि वो इससे भी ज्यादा दिलचस्प होगा।
जी जी जी
मेरी जो थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे बच्चों को इंटरेस्टिंग ढंग से सिखाने की, तो हमने कहा यार ये A for apple, B for boy और सी फॉर कैट और डी फॉर डॉग मेरे पिताजी ने भी पढ़ा था, हम भी पढ़ रहे हैं, हमारे बच्चे भी पढ़ रहे हैं।
जी,
तो क्यों ना बच्चों को एक for accordion, B for banjo, C for conga, D for drum पढ़ाया जाए।
जी।
A to Z हमने इसका सारा इंस्ट्रूमेंट निकाला और ऐसी एक किताब छापी।
बड़ी बात।
आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में इस तरह के लोगों को लोग कहते हैं पागल है, सनकी है, तो वो किताब किसी ने अप्रिशिएट नहीं की, किसी स्कूल में नहीं लगी, लेकिन हमने छापी।
जी
और उसके बाद हमने कहा कि ये बच्चों को जो एडिंग सिखाते हैं, आपने भी देखा होगा, 1 + 1 तो साहब वहां पे 2 सेब रख दिए, 1 + 1 2, फिर 1 + 2 में एक सेब और 2 सेब और रख दिए 3। हमने कहा यार ये ऐसा बनाओ ना कि एक एक में ये बनाओ, एक ये है, 2 में ये गिटार लगा दो, 3 में ये खोल लगा दो, ऐसे भी तो बच्चा सीख सकता है।
जी। वाह। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
और शायद इससे जो वो सीखेगा वो उसके लिए एक नया अंदाज होगा।
जी।
खैर अब ये तो मेरी बात हो गई, ये मेरा थोड़ा सा जो म्यूजिक के प्रति मेरा प्रेम है।
जब कभी मैं मेरे चैनल पे इंटरव्यूज करूंगा तो सबसे पहले मैं आप ही का नंबर लगाऊंगा, और आपके इस पहलू को मुझे मेरे दर्शकों को भी बताना है कि ऐसा भी होना चाहिए, बल्कि ऐसा ही होना चाहिए। अगर संगीत को प्राधान्य दिया जाना चाहिए तो इस तरीके से हम इंट्रोड्यूस करा सकते हैं। मेरा खुद का from a teaching point of view, मेरा खुद का मानना है कि उस चीज़ को सिंपल करने की ज़रूरत नहीं है। पर आप जिन बच्चों की बात कर रहे हैं वो एकदम ही शुरुआती लेवल के बच्चे हैं, जैसे नर्सरी के बच्चे हों, क्योंकि केमिस्ट्री अगर फिजिक्स अगर पढ़ा रहे हैं तो वो हमारे सिंपल करा के नहीं पढ़ाते, वो तो अपनी फॉर्मूला बराबर बताते ही हैं, हमें मगअप करना होता है।
बिल्कुल।
तो टीचिंग की जो कोर टीचिंग जो होनी चाहिए ठोस, जब बच्चा उस लेवल पे पहुंचता है तो वहां पर तो जैसे बताया जाना चाहिए वैसा ही बताया जाना चाहिए जब तक वो समझ ना जाए। पर उसके पहले का जो लेवल है वो ये है, और ये मेरे अंदर भी बहुत सारी चीज़ें मेरे अंदर काल्पनिक उन्होंने जागरूक किया है आपके इस चीज़ ने, उस बारे में हम बात करेंगे बिल्कुल। पर एक अपना रिवर्स इंटरव्यू बनता ही है।
<laughs> अब ashwin आप हमें क्या सुना रहे हैं ये बताइए, क्योंकि हमने बात बहुत सारी की और बहुत दिलचस्प बातचीत की और बिल्कुल एकदम ऐसा लग रहा है जैसे कि चाय की चुस्कियों के बीच में एक कलाकार से बात कर रहा हूँ, तो ये मेरे लिए बहुत पॉजिटिव है। देखिए कॉफी है भी आपके पास। <laughs> कुछ अब आपसे सुनना चाहेंगे।
कॉफी से याद आया, मैं थोड़ा काफी सुनाता हूँ आपको।
अरे क्या बात। हिंदुस्तान जब आजाद हुआ तो जवाहरलाल नेहरू ने बिस्मिल्लाह खान साहब को बुलाया था और उनके भाषण के बाद जो पहला राग हिंदुस्तान, आजादी के हिंदुस्तान ने सुना था, वो राग काफी ही था और वो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब ने सुनाया था, जो अब ashwin जी सुनाने जा रहे हैं हमको।
जी।
ये मुझे लगा कि मैं क्षेपक के तौर पर बताना चाहूँ।
हाँ। अरे बाप रे, नहीं, वो उस लेवल का नहीं होगा शायद। मैं अपना जो भी है थोड़ा सा कोशिश करूंगा।
<laughs>
मिश्र काफी, थोड़ा सा मिश्रित करके उस चीज को हल्का थोड़ा लाइट म्यूजिक करते हैं।
ये बड़ा अलौकिक अनुभव है ashwin जी, क्योंकि बांसुरी तो वैसे भी इतना दैवीय किस्म का इंस्ट्रूमेंट लगता है कि आप बजा दीजिए तो बस लगता है कि सुनते ही जाएं। तो ये कहने का इशारा समझिए और इस लालच को समझिए कि अब आप कुछ और सुनाइए, <laughs> क्योंकि ये जो आपने छेड़ा है इसमें थोड़ा और बढ़ोतरी करिए। कहने का मतलब बस इतना है
अच्छा ठीक है। <clears throat> मैं आजकल एक कोशिश कर रहा हूँ,
जी।
टप्पा एक प्रकार है शास्त्रीय संगीत का, और
अरे क्या बात, बिल्कुल
क्योंकि मैं गायकी अंग बजाने का प्रयत्न करता हूँ, टप्पा गाने का एक बहुत, मैंने बहुत कम लोगों ने उसको साधा है और अभी भी कोशिश जारी है। मैं पिछले 2-2.5 साल से इस चीज़ को बिठाने की कोशिश कर रहा हूँ, पर उस लय में बैठ नहीं रही जहाँ मैं चाह रहा हूँ। और गायकी अंग में क्या है, थोड़ा सा मैं उस चीज़ का इंट्रोडक्शन भी कर देता हूँ कि
जरूर जरूर,
गले में ना, गले की बातों में सीधे सीधे सुर नहीं लगते, उसमें एक खनक आती है, एक क्या कहते हैं उसको, हर सुर में अगर डिटेलिंग में सूक्ष्म रूप से देखा जाए तो हर सुर में एक कर्ण स्वर लग के फिर आता है, आ ये होता है, आ ऐसे बहुत कम होता है शास्त्रीय गायकी में। आ तो सुनाई हमको वो दे रहा सा रे गा मा प धा नि धा प म ग रे सा, पर आ नि सा नि रे सा गा रे मा ग प म ध ये होता है। सो इस वादन में जो शैली है, मेरे गुरुमा डॉक्टर एन राजम जी की शैली, वायलिन आप तो जानते ही हैं, तो उससे प्रेरित होकर मैं बांसुरी में उस चीज़ को अपनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और टप्पा उसमें एक थोड़ा ज़्यादा मुश्किल प्रकार है, तो अगर गलती हो जाए तो मैं पहले ही माफ़ी मांग लेता हूँ सबसे, पर मैं प्रयत्न अवश्य करूँगा, क्योंकि नहीं किया तो फिर क्या ही किया।
ऐसे प्रयत्न का तो स्वागत होना चाहिए।
<laughs> बोल सुना जानी, ये एक टप्पा है।
क्या बात, क्या बात।
अभी तक यहीं तक जारी है, इसके विस्तार बढ़त में काम चल रहा है अभी भी।
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।